सरकार ने इस पेट्रोल डीजल पर दो रुपये लीटर की excise duty को टाला, जानिए कब से महंगा होगा तेल। बिना ethanol blending वाले पेट्रोल डीजल की बिक्री को हतोत्साहित करने के लिए सरकार ने दो रुपये की excise duty लगाने का फैसला टाल दिया है। यह बढ़ोतरी एक अक्टूबर से होने वाली थी, लेकिन अब पेट्रोल पर एक महीना और डीजल पर छह महीने की राहत दी गई है। बिना ethanol blend वाले पेट्रोल और डीजल पर दो रुपये की excise duty लगाने का फैसला सरकार ने फिलहाल टाल दिया है। सरकार excise duty को एक अक्टूबर से लागू करने वाली थी। अब सरकार ने ethanol मिश्रण के बगैर बिकने वाले पेट्रोल पर दो रुपये प्रति लीटर की दर से अतिरिक्त उत्पाद शुल्क लागू करने का फैसला एक महीने के लिए टाल दिया है। वहीं डीजल के लिए यह फैसला छह महीने के लिए टाल दिया है। वित्त मंत्रालय ने शुक्रवार की रात को जारी एक गजट अधिसूचना में कहा कि ethanol की मिलावट के बगैर बिकने वाले पेट्रोल पर अतिरिक्त उत्पाद शुल्क अब एक नवंबर 2022 से लागू होगा। वहीं बायो डीजल के मिश्रण के बगैर बिकने वाले डीजल पर यह शुल्क अब एक अप्रैल 2023 से लागू होगा। सरकार ने ethanol एवं बायो डीजल के मिश्रण वाले ईंधन की बिक्री को बढ़ावा देने के लिए बिना मिश्रण वाले पेट्रोल एवं डीजल पर अतिरिक्त शुल्क लगाने की तैयारी में है। लेकिन इस फैसले को लागू करने के लिए उद्योग समुदाय को अधिक समय देने की कवायद के तौर पर समय सीमा को आगे बढ़ाने का फैसला किया गया है। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने अप्रैल 2022 से शुरू वित्त वर्ष के लिए अपने बजट में क्रमशः ethanol और बायो डीजल के मिश्रण के बगैर बिकने वाले पेट्रोल और डीजल पर दो रुपये प्रति लीटर अतिरिक्त उत्पाद शुल्क लगाने की घोषणा की थी। बिना मिश्रण वाले ईंधन पर यह अतिरिक्त उत्पाद शुल्क 1 अक्टूबर 2022 से लागू होना था, लेकिन अब इसे आगे के लिए टाल दिया गया है।